जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम अंकित है और facets of UPSC में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस ये जो पहला लेक्चर है हमारा, इसमें जैसा कि मैंने आपको स्केड्यूल शेयर किया था, इंडस वैली सिविलाइजेशन को तो कवर करेंगे ही, बट हम Stone age से शुरुआत करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये आपका टाइम सेव के लिए इस कोर्स को प्रिपेयर किया गया है। तो सबसे पहले तो अगर आप किसी बुक को पढ़ रहे हैं अलग से, तो उसे आप बंद कर दीजिए फ़िलहाल के लिए, क्योंकि इस जो लेक्चर्स रहेंगे इनमें हम उन बुक्स को तो कवर करेंगे ही जो मेन आपकी बुक है। देखिए, आप सोर्सेज जितनी मर्जी उतनी फॉलो कर लें, बट आपको भी पता है कि बिना रिवीजन के उनका पर्पस जो है वो सर्व नहीं होगा। तो मैं जो आपको पी डी एफ्स प्रोवाइड करूँगा चैप्टर वाइज, उसमें पी वाई क्यूज एम्बेडेड रहेंगे और हाईलाइटेड पार्ट आपको पढ़ना है। क्यों हाईलाइटेड पार्ट? क्योंकि देखिए, जो एन सी ई आर टीज़ है ना, उनमें बहुत चीज़ें जो है वो उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बट बहुत चीज़ें इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उनसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। तो वो हाईलाइटेड पार्ट में रहेगा अलग-अलग कलर्स में। तो जो रेड वाला कलर रहेगा, रेड वाला कलर वो सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा, मतलब उस पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बना है। तो जब आप पीडीएफ पढ़ोगे तो देखिए, ये जैसे मान लीजिए हाईलाइटेड पार्ट है, तो यहाँ पे मैंने कुछ एक्स्ट्रा इन्फो ऐड करी है, ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। तो अभी तो हम कवर करेंगे ही, और आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप जल-, जरूर लेक्चर को अटेंड करें। लेक्चर के बाद ये पीडीएफ्स आपके लिए इतनी केक वॉक जैसी हो जाएगी कि आपको बहुत ही कम टाइम लगेगा इनको रिवाइज करने में। सो, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ओल्ड एनसीईआरटी का रिवीजन करेंगे, इसके बाद हम अपनी थीम्स एनसीईआरटी कवर करेंगे, मतलब सब कुछ इसमें कवर हो रहा है। और लास्ट में डेढ़ दो सौ क्वेश्चन करेंगे एक टॉपिक के, तो आप अलग ही कॉन्फिडेंस से भर जाएंगे। Stone age की बात करते हैं, यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनता एग्जाम में, बट जितने भी बने हैं उन्हें हम कवर करेंगे। अच्छा, Stone age क्या है समझते हैं। देखिए, जो हिस्ट्री है ना, हिस्ट्री से जो लिखना स्टार्ट हुआ, हिस्ट्री के विषय में जब हमने समझना शुरू किया, उससे पहले वाला जो पार्ट है जिसमें हमें कोई लिखित चीज़ें नहीं देखने को मिलती है, वो कहलाता है हमारा प्री हिस्टोरिक पार्ट, यानी इतिहास से पहले का ये भाग है। ऑब्वियस सी बात है, हम Stone age की बात कर रहे हैं, यानी यहाँ पे स्टोन जो है ये फोकस में है, कोई रिटर्न रिकॉर्ड इस टाइम पे नहीं देखने को मिलेंगे। क्यों? क्योंकि लिखने की कला ही नहीं है। अब अगर आपको स्टेटमेंट बनेगा, देखिए आप थोड़ा सा यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग बना करके चलिए, बहुत ही ईजिली अभी आपसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व होंगे। एक बात और बता दूं कि जब आप प्रीवियस ईयर सॉल्व करेंगे तो आप भले ही किसी भी स्टेज में हैं, बट आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट जरूर करना है। ये आपसे रिक्वेस्ट रहेगी मेरी, आप देखना कितना डिफरेंस आपको दिखेगा। हाँ, तो जब हम Stone age की बात कर रहे हैं, बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स आपको देखने को मिलेंगे, यानी जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं हमारे, वो इन चीज़ों को डिस्कवर करते हैं और इसके बाद ही हम इस कंक्लूजन पर पहुंचते हैं कि Stone age as exist करता था। अब ये जो प्री हिस्ट्रिक वाला पार्ट है ना, यानी जिसमें हमने हिस्ट्री को स्टार्ट भी नहीं करा है लिखना पढ़ना, उससे पहले वाला पार्ट है, इसे हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। ऑब्वियस सी बात है, किसी भी चीज़ को हम तीन तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, या तो ओल्ड वाला पार्ट, मिडिल वाला पार्ट और न्यू वाला पार्ट। तो पीडीएफ में ये चीज़ हिंदी में भी मिल जाएगी आपको मैक्सिमम चीज़ें, और कुछ इस पे वर्क चल रहा है और भी बहुत सारे आपको एक्स्ट्रा मटेरियल्स मिलेंगे।
हाँ, तो ये थोड़ा समझिएगा, आपको ध्यान होगा सिविल सर्विसेज में 2023 में यानी लास्ट ईयर ही ये जो, ये जो क्वेश्चन पूछा गया था उसमें आर्कियोलॉजिस्ट के नाम के ऊपर क्वेश्चन था। तो एक नाम आप बस थोड़ा ध्यान रखिएगा, इनका नाम है, क्योंकि ये एनसीईआरटी में मेंशन्ड है, रॉबर्ट ब्रूस फूट। सो इन्हें कंट्री का फर्स्ट आर्कियोलॉजिस्ट माना जाता है। क्यों? क्योंकि इनकी Stone age में काफी ज्यादा योगदान इनका रहा है। बात करते हैं पेलियोलिथिक की। तो जो पेलियो वर्ड है ना, इसका मतलब होता है प्राचीन यानी ओल्ड। तो हम और लिथो का मतलब स्टोन होता है, पता ही होगा आपको। तो हम ओल्ड Stone age की बात कर रहे हैं। ओल्ड Stone age में क्या होंगे लोग, खुद से आप सोचिए। जो सबसे प्रारंभिक मानव होंगे, जिन स्टार्टिंग ही हो रही है, उस केस में ये हंटर्स होंगे, फूड गैदरर्स होंगे, यानी ये भोजन को इकट्ठा करते होंगे और हंटिंग करके अपना जीवन चलाते होंगे। यही बात है सिंपल सी, ये फूड गैदरिंग करते थे और इनको एग्रीकल्चर का नॉलेज नहीं था। ऑब्वियस सी बात है, स्टार्टिंग से ही तो ये खेतों में खेती करना नहीं शुरू करेंगे, तो इनको एग्रीकल्चर का नॉलेज नहीं था और ये ना ही घर बना पाते थे क्योंकि बिल्कुल प्रारंभ है ये। और इसके बाद जो स्टोन टूल्स हैं ये हार्ड रॉक के बनाए जाते थे जो क्वार्टजाइट कहलाते हैं, इसलिए इन्हें हम क्वार्टजाइट मैन कहते हैं। नाउ हम बात करेंगे मीजोलिथिक की, यानी मिडिल Stone age की। यहाँ पे हंटर और हर्डर्स, आप पढ़ सकते हैं, हर्डर्स की बात की जा रही है, यानी इन्होंने पशुओं का एक तरीके से पशु पालना स्टार्ट कर दिया है, हर्डिंग स्टार्ट कर दी है इन्होंने। तो जो मीजोलिथिक पीरियड के लोग हैं ये हंटिंग पे, फिशिंग पे, फूड गैदरिंग पे, इन चीज़ों पे रिलाई कर रहे थे और डोमेस्टिकेशन स्टार्ट हो गया था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अभी हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कवर करेंगे। मीजोलिथिक पीरियड में, यानी पैलियोलिथिक में तो नहीं, वहां पे हमने देखा कि लोग हंटिंग तो कर रहे हैं बट उन्हें ना ही एग्रीकल्चर की नॉलेज है, ना ही वो घर बनाना जानते हैं, ना ही वो जानवरों को डोमेस्टिकेट कर पा रहे हैं। बट ये चीज़ आपको मीजोलिथिक से देखना स्टार्ट देखने को मिलेगा कि मीजोलिथिक में एनिमल्स डोमेस्टिकेट किए जा रहे हैं। एग्रीकल्चर के बारे में अगर हम देखें मीजोलिथिक के पर्सपेक्टिव से, तो प्लांट कल्टीवेशन की शुरुआत हो गई, बट बहुत ही बाद वाले स्टेज में, मीजोलिथिक के एंड वाले पीरियड में ये आपको देखने को मिलेगा। ये थोड़ा बोरिंग पार्ट है बट इंडस वैली सिविलाइजेशन काफी इंटरेस्टिंग है। नाउ हम बात कर रहे हैं नियोलिथिक एज की, यानी जो Stone age है ना, इसी में न्यू वाला पार्ट, यानी जो बिल्कुल बाद वाला स्टेज है। ऑब्वियस सी बात है, हमने देखा कि जो पेलियोलिथिक है उसमें किसी तरह का कोई फूड प्रोडक्शन अलग से नहीं किया जा रहा था, बट ये नियोलिथिक है, इनमें एग्रीकल्चर की शुरुआत हो गई है। तो इस कारण से हम इन्हें फूड प्रोड्यूसिंग स्टेज कहते हैं, क्योंकि फूड का प्रोडक्शन शुरू हो गया है। इसके बाद देखिए जो नियोलिथिक एरा है, इनमें हम देखते हैं कि फर्स्ट जो है आपको पॉटरी भी देखने को मिलती है हैंड से, यानी लोग इतने विकसित हो गए हैं कि पॉटर्स की व्हील्स यहाँ पे देखने को मिल रही है। सबसे ज़रूरी बात अभी हमने डिस्कस किया कि जो पेलियोलिथिक पीरियड है, इनमें किसी तरह का कोई घर नहीं बनाया जा रहा था क्योंकि लोगों को नॉलेज ही नहीं थी हाउस की। बट यहाँ हम देखते हैं कि self sufficient village communities emerge कर जाती हैं नियोलिथिक एज में।
तो बस इतना ही पढ़ना था हमें Stone age में। क्वेश्चन क्या बनते हैं वो देखते हैं। देखिए जो साइट्स है ना, साइट्स यानी स्थल, जो अलग अलग जगहों पे हमें स्थल देखने को मिले हैं कि हाँ ये जो जगह थी इसमें नियोलिथिक वाला एज की इमरजेंस हमें देखने को मिली, इनसे क्वेश्चन बनते हैं। बुर्जा होम की बात करते हैं। बुर्जा होम पे क्वेश्चन बना है सिविल सर्विसेज में। ये पीट ड्वेलिंग साइट था। पीट ड्वेलिंग साइट का क्या मतलब है? हाँ तो बुर्जा होम जम्मू कश्मीर में है, पीट ड्वेलिंग साइट के लिए फेमस है। क्या होता था, जमीन में, जमीन में एक तरीके से गड्ढा करके लोग इस तरीके से घर बना करके रहते थे, और ये काफी प्राचीन बात है, ठीक है। ये चीज अभी हम कवर करेंगे मैपिंग के थ्रू। फिलहाल आप ध्यान रखिएगा कि ये पीट ड्वेलिंग साइट के लिए फेमस था बुर्जा होम। इसके अलावा हम देखते हैं कि इनमें जो डोमेस्टिक डॉग्स हैं इन्हें मास्टर्स के साथ ग्रेव में दफनाया गया है। तो ये कुछ यूनिक फीचर्स थे। अब एक इंपॉर्टेंट स्थल की बात करते हैं मेहरगढ़ की। मेहरगढ़ जो साइट है ना, ये अर्लीएस्ट नियोलिथिक साइट है, जिन्हें ब्रेड बास्केट ऑफ बलूचिस्तान के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि ये पाकिस्तान प्रोविंस में पड़ता है, बलूचिस्तान में, और यहाँ पे हम देखते हैं कि एक तरीके से जो भोजन है यानी जो एग्रीकल्चर है, इसके हमें रिमेन्स देखने को मिलते हैं। इसके बाद बात करते हैं कोल्डिहवा की। ये बेलन वैली में है। ये चीज़ें मैपिंग से कवर करेंगे तो काफ़ी आसानी से याद रह जाएगा। बेलन वैली में है कोल्डिहवा, और ये थ्री फोल्ड यानी नियोलिथिक, चैल्कोलिथिक, आयरन एज, हर तरीके के सेटलमेंट्स हमें कोल्डिहवा में देखने को मिलते हैं। देखिए साइट्स बहुत सारे हैं, बट आपको पढ़ना कौन सा है वो मैं बता रहा हूँ। ये क्लास सिक्स की एनसीईआरटी में ये मैप है। अब ये जो मैप है ना, इनमें मैक्सिमम दस से पंद्रह साइट्स हैं, तो इनको आप एक बार मैपिंग में कवर कर दीजिए। देखिए पेलियोलिथिक वाले की बात करते हैं, कहाँ कहाँ आपको देखने को मिलेंगे? ये कुरनूल केव्स में देखने को मिलेंगे, सबको पता है, आंध्र प्रदेश की हम बात कर रहे हैं। हुंसगी कर्नाटक में एक काफी फेमस साइट देखने को मिलेगा, जो कि अगेन पेलियोलिथिक का पार्ट है। ये दो हैं पेलियोलिथिक के, कैसे याद करना है? देखिए साउथ इंडिया के दो कौन से हैं? हुंसगी और कुरनूल। कौन से? पेलियोलिथिक के अंदर। एक दो बार आप इसे ट्रायंगल ड्रॉ करके या खुद से रिवीजन करेंगे, याद हो जाएगा, उतना भी मुश्किल नहीं है। अभी हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कवर करेंगे। देखिए भीमबेटका, भीमबेटका में भी आपको देखने को मिलेगा पेलियोलिथिक एज से संबंधित। पेलियोलिथिक से ज्यादा इंपॉर्टेंट है नियोलिथिक। अभी क्वेश्चन भी पूछा गया रिसेंटली यूपीएससी के द्वारा। इसमें हल्लूर है पहला, दूसरा पय्यमपल्ली, ये दो जो हैं ये आपको देखने को मिलेंगे नियोलिथिक वाले। इसके बाद अगर हम यहाँ आते हैं नॉर्दर्न इंडिया में, तो आपको दो इंपॉर्टेंट देखने को मिलेंगे। पहला बिहार में है चिरान, बिहार में है चिरान, ये ध्यान रखिएगा। दूसरा आपको देखना है कोल्डिहवा और महागढ़, ये तीन है जो मेजर है। इसके बाद बुर्जा होम, तो बुर्जा होम जो है ना, ये ऑलरेडी सिविल सर्विसेज ने पूछा है, तो ये तो रिपीट कर सकते हैं डेफिनेटली, पर ध्यान रखिएगा ये जम्मू कश्मीर में है, पीट ड्वेलिंग साइट है। किस पीरियड से संबंधित है? नियोलिथिक एज से संबंधित है।
देखिए नियोलिथिक एज है ना, इसके बाद आपको चैल्कोलिथिक एज देखने को मिलेगा। अगेन नाम से समझिए, चैल्को प्लस लिथिक यानी कॉपर और स्टोन। चैल्को का मतलब कॉपर है और लिथिक का मतलब पता है हमें स्टोन, यानी कॉपर स्टोन क्या नाम है ये समझते हैं। देखिए इसमें क्या हुआ ना, मेटल का यूज होना शुरू हो गया। ये वो पीरियड था जिसमें टूल्स में स्टोन तो थे ही, बट मेटल्स का भी यूज होना शुरू हो गया। पहला मेटल कौन सा यूज किया गया? कॉपर। ठीक है, ये आयरन नहीं है, ध्यान रखिएगा, स्टेटमेंट में आपको आयरन देंगे। इवन इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी आयरन का कोई रिमेन्स नहीं देखने को मिलता है, ये अनअवेयर थे। आयरन की शुरुआत सिक्स्थ सेंचुरी में जाकर के देखने को मिलेगी इंडिया में, कि कहाँ पे, महाजन पद वाले एरा में। अभी हम इन्हें पढ़ेंगे, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कवर करेंगे। तो चैल्कोलिथिक एज की जब हमने बात करी तो हमने समझा कि कॉपर का, कॉपर का जो यूज है ये स्टार्ट हो गया, इसलिए हम इस पीरियड को चैल्कोलिथिक पीरियड कह रहे हैं। अब इनमें कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स देखिए, ध्यान से समझिएगा। देखिए ये है गणेश्वर। गणेश्वर जो है ये आपको राजस्थान में खेतरी माइंस का नाम आपने सुना होगा, वहां पास गणेश्वर आपको देखने को मिलता है। ये जो गणेश्वर है ये चैल्कोलिथिक साइट है। इसी तरीके से हमें कालीबंगन देखने को मिलता है, बनवाली देखने को मिलता है, कोट दीजी। बट आप तो कहेंगे कि ये इंडस वैली सिविलाइजेशन के साइट्स हैं। तो बात ये है ना कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है ये चैल्कोलिथिक एज का ही पार्ट है। जैसे ही नियोलिथिक एज खत्म होगा, चैल्कोलिथिक एज में हम पहुंचेंगे, कॉपर का यूज शुरू देखने को मिलेगा, उसी के तहत आपको इंडस वैली सिविलाइजेशन भी देखने को मिलेगा। तो जब चैल्कोलिथिक पीपल की बात आएगी तो ये एक्सपर्ट कॉपर स्मिथ है। ऑब्वियस सी बात है, जब कॉपर के टूल्स हैं तो कॉपर के टूल्स को बनाने में ये एक्सपर्ट तो रहेंगे ही। अब कुछ और बातें समझते हैं। हाँ, ये देखिएगा कि ये बर्न्ट ब्रिक्स से एक्वेंटेड नहीं थे, तो इसका मतलब क्या है, कुछ साइट जैसा कि मैंने बताया ना ओवरलैपिंग है, ये जो चैल्कोलिथिक वाला पीरियड है ये इंडस वैली के साथ ओवरलैपिंग है। तो यही रीजन है कि आप देखोगे कि ये थैच्ड हाउसेज में रहते थे, यानी पक्के मकान नहीं थे। क्यों? क्योंकि बर्न्ट ब्रिक्स की इन्हें नॉलेज नहीं थी, इसलिए मड ब्रिक्स का यूज करते थे। और जो इकोनॉमी थी ये विलेज बेस्ड इकोनॉमी थी, यानी गांव पर आधारित थी, ग्रामीण एक तरीके से आप कह सकते हैं ग्रामीण पृष्ठभूमि थी चैल्कोलिथिक एज में। डेकोरेशन वगैरह ये सब चीज़ें आपको कॉमन देखने को मिलेंगी, कोई दिमाग लगाने वाली बात नहीं है। अभी हम थीम्स कवर करेंगे तब हम देखेंगे कि काफ़ी ईजिली जो है, क्योंकि हर एक जो सिविलाइजेशन है उसमें ये फीचर तो देखने को मिलता ही है कि ऑर्नामेंट्स, डेकोरेशन, इन चीज़ों का इस्तेमाल इन्होंने करा है। यहाँ भी अगेन कुछ एक्सेप्शंस आपको देखने को मिलेंगे, जैसे अहर नाम का एक जो साइट है, इनमें आप देखोगे कि स्टोन के हाउसेस देखने को मिले हैं। गिलून नाम का जो साइट है, इनमें कुछ बर्न्ट ब्रिक्स के ओकेजनल यूजेस देखने को मिले हैं।
एक इंपॉर्टेंट बात बतानी थी, एक इंपॉर्टेंट फीचर आप देखोगे हर सिविलाइजेशन में कि क्या होता है, धीरे धीरे जो स्टोन टूल्स यूज किए जाते हैं इनका साइज घटता जाता है और ये ज़्यादा प्रिसाइज होते जाते हैं। जो बड़े हथियार हैं इनका इस्तेमाल करना मुश्किल होता है। आप खुद सोचिए, जो पैलियोलिथिक एज था इसमें लोग इतने एडवांस नहीं थे कि ये उस तरीके के हथियार बना पाए जो बहुत प्रिसाइज हो। हंटिंग के लिए ये नॉर्मल से पत्थरों का यूज करते थे, बट धीरे धीरे क्या हुआ, इन्होंने थोड़ा इस पे दिमाग लगाया कि अगर हम थोड़ा इन्हें और नुकीला बनाएँ तो बेहतर ढंग से हथियार इनका हम यूज कर पाएंगे। तो धीरे धीरे ये जो एक तरीके से और ये परिवर्तन है, ये आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि टूल्स जो है समय के साथ और प्रिसाइज होते गए। नाउ अब हम शुरुआत करते हैं, Stone age के कुछ क्वेश्चन कवर करते हैं, क्योंकि जो हमारी थीम्स वाली एनसीईआरटी है ना, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन से ही शुरू होती है। तो ये छोटा टॉपिक रहता है और अंडरस्टैंडिंग के लिए रहता है, इसलिए ज़्यादा क्वेश्चन इनसे नहीं बनते हैं। तो इस क्वेश्चन को हम कवर करते हैं। देखिए ये सीडीएस में पूछा गया क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पुराना नहीं है, 2020 का क्वेश्चन है। पहले आप अटेम्प्ट करिए, फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ। उम्मीद है आपने अटेम्प्ट कर लिया। देखिए क्या कहा जा रहा है, different periods are identified on the basis of the type and technology of stone tools. तो कहने का मतलब ये है, जो हमने अलग अलग पीरियड्स देखे, पैलियोलिथिक, मीजोलिथिक और नियोलिथिक, ये इनके टाइप पर आधारित है, यानी क्या क्या हमें फीचर्स देखने को मिले इनमें, और दूसरा स्टोन टूल्स के टेक्नोलॉजी पर। तो ऑब्वियस सी बात है, बहुत ही जनरल स्टेटमेंट है, गलत होने के कोई चांसेस नहीं है। स्टोन टूल्स में भी वेरिएशन हमें देखने को मिल रहा है समय समय पर। दूसरा ये कहा जा रहा है कोई रीजनल वेरिएशन नहीं है टाइप और टेक्नोलॉजी में। जो हथियार हैं, जो टूल्स यूज किए जा रहे हैं पाषाण काल में, Stone age में, इनमें कोई बदलाव नहीं है। हर क्षेत्र में एक जैसे टूल्स देखने को मिल रहे हैं। मतलब इसमें आपको पढ़ने की जरूरत है कि आप खुद सोचिए, ऐसा हो सकता है कि हर क्षेत्र में सेम तरह के टूल्स हों? टू को एलिमिनेट करिए ना। अगला देखिए कहा जा रहा है stone age cultures of different periods evolve uniformly in a neat unilinear fashion all over the subcontinent. देखिए स्टेटमेंट गलत बनाना रहता है यूपीएससी को, तो किस तरीके के you words use करती है, नीट यूनिलीनियर फैशन, यानी बिल्कुल एक जैसे फैशन में Stone age में जो हम देखते हैं कि ये जो कल्चर्स हैं ये सेम तरीके से इवॉल्व किए हैं, ऐसा हो ही नहीं सकता। एक्सेप्शंस हैं बहुत सारे, तो सेकेंड और थर्ड गलत है। I don't think इसमें ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की भी नीड है। आंसर जो है वन ओनली होगा, ऑप्शन ए। ये सारी बातें पीडीएफ में हैं, देखिए थोड़ा समझते हैं। तो हमने अलग-अलग डिफरेंट पीरियड्स को देखा कि ये टेक्नोलॉजी के आधार पर ये डिवाइडेड है। जैसे जो पैलियोलिथिक है, इनमें हमें सिंपल स्टोन टूल्स देखने को मिल रहे हैं, जैसे जो हैंड एक्सेस होते हैं या जो क्लीवर्स होते हैं, यानी बड़े टाइप के जो पत्थर होते हैं, इनका यूज़ देखते हैं पैलियोलिथिक में, यानी जो सबसे स्टार्टिंग वाला पीरियड है।
इसके बाद हम मीजोलिथिक में देखते हैं कि ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड स्टोन टूल्स यूज किए जाने लग रहे हैं। क्यों? क्योंकि अभी मैंने आपको क्या बताया कि टूल्स को प्रिसाइज बनाना है, तो इस कारण से ये माइक्रोलिथ्स, माइक्रो मतलब क्या होता है, छोटे होते हैं, और लिथ्स का मतलब हथियार यानी पत्थर, तो छोटे पत्थरों का ये यूज करने लगे। और नियोलिथिक पीरियड में हम देखते हैं और पॉलिश्ड स्टोन टूल्स का यूज किया जाने लगा। तो क्या ये चीज़ हमें याद रखनी है, अलग से सोचना है? नहीं, बिल्कुल नहीं। तो ये तो कॉमन सेंस की बात है ना कि स्टोन टूल्स ज़्यादा प्रिसाइज होंगे क्योंकि लोग एडवांस होंगे उस तरीके से समय के साथ। अच्छा, ये सेकेंड वाला गलत क्यों था? कोई रीजनल वेरिएशन है ही नहीं टाइप ऑफ टेक्नोलॉजी में, ऐसा हो सकता है क्या? हम देखते हैं कि बहुत सारे रीजनल वेरिएशन है अलग अलग क्षेत्रों में। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल भी समझ लीजिए, इंडस वैली में जब आप देखोगे तो अलग तरीके के स्टोन टूल्स देखने को मिलेंगे, साउथ इंडिया में देखोगे तो अलग तरीके के स्टोन टूल्स देखने को मिलेंगे। तीसरे वाले स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो इनमें कहा गया है कि नीट यूनिलीनियर फैशन, एक जैसे फैशन में, गलत है, अलग अलग तरीके से अलग अलग पार्ट में जो है अलग अलग कल्चर्स इवोल्व किए हैं समय के साथ। देखिए समझ ही नहीं आता कि कौन कौन से साइट्स पढ़ें, कौन कौन से याद करें, तो प्रीवियस ईयर में जो आए हैं बस बस उतना आप ध्यान रख लें, आपको एक्स्ट्रा कुछ अलग से साइट्स को नहीं याद करना पड़ेगा। अब अगर आप कंपाइलेशन वगैरह देखेंगे, कोचिंग के नोट्स देखेंगे तो करीब सौ डेढ़ सौ वो एक साइट्स ही दे देते कि ये नियोलिथिक के साइट्स है, मीजोलिथिक के। इतना टाइम वेस्ट नहीं करना है। यूपीएससी उनसे क्वेश्चन नहीं पूछती है, अगर बाई चांस पूछ भी ले तो याद करना पॉसिबल ही नहीं है। तो प्रीवियस ईयर वाले आप कवर करिए, एनसीईआरटी, दैट्स it. Question आप देखोगे लेटेस्ट वाले इन्हीं से हैं। तो देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, Stone age से लेकर Harappan Civilisation तक हर तरीके के कल्चरल रिमेन्स इस साइट में देखने को मिलते हैं, इस स्थल में देखने को मिलते हैं। अमरी, मेहरगढ़, कोटदीजी या कालीबंगन। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी मेहरगढ़। तो ये एनसीईआरटी में देखिए, तो ये पाकिस्तान में मेहरगढ़ क्यों फेमस है? क्योंकि यहाँ हम देखते हैं ना केवल आपको नियोलिथिक साइट देखने को मिलेगा, बल्कि नियोलिथिक से लेकर इंडस वैली सिविलाइजेशन तक के आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स देखने को मिले हैं। मैप से थोड़ा ध्यान रह जाएगा। तो इसका आंसर क्या है? कल्चरल रिमेन्स की जब बात की जाएगी Stone age से लेकर हड़प्पन एज तक, मेहरगढ़। अच्छा ये देखिए, इसमें आपसे क्या पूछा गया है, अर्लीस्ट एविडेंस सेटल्ड एग्रीकल्चर का कहाँ देखने को मिलता है? तो मेहरगढ़ के बारे जब हम पढ़ते हैं तो ये पढ़ते हैं कि फार्मिंग के एविडेंस यानी खेती बाड़ी के साक्ष्य का सबसे पहला साइट है ये, यानी सबसे अर्लीस्ट साइट है, सबसे प्राचीन साइट है जहाँ हमें फार्मिंग के एविडेंसेस देखने को मिलते हैं मेहरगढ़ में। और इवन हर्डिंग भी देखने को मिलता है, यानी एक तरीके से जो है पशुपालन भी है। तो यही क्वेश्चन आपसे पूछा गया, अर्लीस्ट एविडेंस कहाँ देखने को मिला सेटल्ड एग्रीकल्चर में? अर्लीस्ट की जब बात आएगी तो ऑब्वियस सी बात है आंसर क्या होगा, मेहरगढ़। तो सिमिलर से क्वेश्चन है, अलग-अलग लैंग्वेज में पूछे जा रहे हैं स्टेट पीएससी में, और इस तरीके के क्वेश्चन अभी हम देखेंगे कि यूपीएससी के द्वारा भी पूछे गए हैं। फिलहाल इस क्वेश्चन को करिए, देखिए क्या कहा जा रहा है, अर्लीस्ट एविडेंस एनिमल डोमेस्टिकेशन का और एग्रीकल्चर का, अभी ये हमने पढ़ा।
विद इन सेकेंड्स आप मार्क कर सकते हो। और देखिए आप कितना ह्यूज रिपीटेशन है ना स्टेट पीएससी में भी इवन। तो आंसर क्या है? मेहरगढ़। मतलब अब आपको रेलेवेंस भी समझ आ रही होगी कि दुनिया भर के साइट्स पढ़ने का फायदा नहीं है, क्योंकि प्रीवियस ईयर में तो वही सिमिलर सी चीजें ये पूछ रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बतानी थी, ये स्टेट पीएससी में इन्होंने पूछा है, राजस्थान में एक काफ़ी फेमस साइट है, एक सेकेंड, तो बागोर के नाम से, ठीक है। ये जो बागोर है ना, ये मीजोलिथिक पीरियड का साइट है। बट हमने देखा था कि जो मीजोलिथिक है, जो कि सेकेंड फेज है Stone age का, सबसे पहले पैलियोलिथिक आएगा फिर मीजोलिथिक, तो इसके बाद वाले पार्ट्स में यानी मीजोलिथिक के एंड में एक तरीके से हम देखते हैं कि एग्रीकल्चर की शुरुआत देखने को मिल रही है। तो इस कारण से ये साइट फेमस है, क्योंकि है तो मीजोलिथिक पीरियड का, लेकिन मीजोलिथिक पीरियड में भी अर्लीएस्ट एग्रीकल्चर के एविडेंसेस हमें बागोर में देखने को मिले हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सीडीएस में पूछा गया क्वेश्चन है ये, आपसे पूछा गया था कि किस कल्चर में, किस सभ्यता में सबसे पहले हम देखते हैं पॉटरी को पेंट किया जा रहा है, जो बर्तन है ना मिट्टियों वाले, इन्हें पेंट किया जा रहा है। हमारे पास ऑप्शन है मीजोलिथिक, चैल्कोलिथिक, नियोलिथिक और आयरन एज। अच्छा क्वेश्चन है ये। देखिए जो चैल्कोलिथिक है, जिसे हम कॉपर एज कहते हैं, ये डेवलपमेंट का पीरियड था। बहुत सारे ह्यूमन टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट देखने को मिला, क्योंकि आप समझिए नियोलिथिक एज भी खत्म हो गया है, लोग ने एक तरीके से स्टोन टूल्स के साथ साथ अब मेटल्स का भी यूज करने लगे, अब जैसे ब्रोंज का, ठीक है, ब्रोंज का यूज करने लगे, इसके बाद टीन, कॉपर, इन चीज़ों का भी यूज होने लगा। तो इस तरीके से डेवलपमेंट देखने को मिली। और इस, इसी में हम देखते हैं कि इन्होंने पॉटरी को पेंट करना शुरू किया क्योंकि डेवलपमेंट बढ़ गई है। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा ऑब्वियसली चैल्कोलिथिक। जैसे ये क्वेश्चन देखिए, ये जो क्वेश्चन है ना, ये यूपीएससी आईईएस में पूछा गया है, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज में पूछा गया था, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो कल्चर के जो लोग हैं ये किस एज से संबंधित है? न्यू Stone age, यानी बेसिकली ये नियोलिथिक कहना चाह रहे हैं, दूसरा कॉपर एज, तीसरा आयरन एज और चौथा चैल्कोलिथिक एज। उम्मीद है आपने अटेम्प्ट किया होगा। इसका आंसर क्या है? चैल्कोलिथिक एज। कॉपर एज नहीं, कॉपर एज अलग से थोड़े आया था, कॉपर एज नहीं आया था, बल्कि हम देखते हैं कि कॉपर का भी यूज होना शुरू हो गया था स्टोन के साथ। कब? नियोलिथिक के बाद। वो पीरियड जो है Harappan Civilisation से मैच खाता है, मेल खाता है। बट आप समझिए कि ये जो मैच हो रहा है Harappan Civilisation और ये चैल्कोलिथिक, बट बेसिकली जब हम Harappan Civilisation को पढ़ते हैं तो हम कहते हैं ये ब्रोंज एज है। कब आया ये ब्रोंज एज? क्योंकि ब्रोंज का यूज होने लग रहा था। नियोलिथिक के बाद जो है चैल्कोलिथिक आता है, इसके बाद हम देखते हैं ब्रोंज एज की शुरुआत हमें देखने को मिल रही है। तो इस कारण से दोनों जो, जो रहेगा ऑप्शन में, दोनों में से कोई एक रहेगा, ठीक है।
ठीक है, ये चीज़ें हिंदी में भी है। हाँ, इसके बाद हम देखिए पढ़ते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये लेटेस्ट क्वेश्चन है जम्मू कश्मीर पीएससी का, काफ़ी बढ़िया क्वेश्चन इन्होंने पूछा है। तो ये कहना चाह रहे हैं कि एक तरीके से रॉक शेल्टर है। रॉक शेल्टर मतलब रॉक होगा और वहाँ लोग रहते होंगे। ये काफ़ी बड़ा और स्पेक्टेकुलर है या रॉक शेल्टर जो कि विंध्यन हिल्स में है। जैसे ही विंध्यन हिल्स देखें आपको समझ आना चाहिए किस लोकेशन की हम बात कर रहे हैं। इनमें पैलोलिथिक और मीजोलिथिक दोनों रिमेन्स देखने को मिलते हैं। इनमें काफ़ी रिचेस्ट पेंटिंग है जिनमें क्या-क्या शामिल है, हंटिंग शामिल है, डांसिंग शामिल है, म्यूजिक शामिल है, एनिमल फाइटिंग शामिल है, हनी कलेक्शन, बहुत सारे डे टू डे लाइफ के इवेंट्स जो हैं शामिल किए गए हैं। कहाँ से? पैलोलिथिक और मीजोलिथिक पीरियड से। पूछा गया किस साइट की बात की जा रही है। देखिए विंध्यन की बात की जा रही है तो विंध्यन हिल्स में आपको भीमबेटका के केव्स देखने को मिलेंगे। बाकी के ऑप्शंस भी थोड़ा समझते हैं। लखुदियार केव्स की जब हम बात करते हैं तो ये उत्तराखंड में देखने को मिलेगा। पचमढ़ी केव्स मध्य प्रदेश में है और भीमबेटका हमें पता है एमपी में ही है। रायगढ़ जो केव्स हैं ये छत्तीसगढ़ में देखने को मिलेंगे। तो ये जो अगला क्वेश्चन है ये सिर्फ स्टेट पीएससी वाले ध्यान रखें, सिविल सर्विसेज में या यूपीएससी ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन नहीं पूछती है। पूछा गया था भीमबेटका केव्स की डिस्कवरी किन्होंने करी थी, तो आंसर है इसका, काफ़ी फेमस आर्कियोलॉजिस्ट हैं ये, अगर आपका आर्कियोलॉजी में इंटरेस्ट है तो आपने जरूर नाम सुना होगा वाकंकर का, वाकंकर साहब का। इन्होंने आर्कियोलॉजी में अपना बहुत योगदान दिया है। वी एस वाकंकर इसका आंसर है। इस क्वेश्चन को मैंने इसलिए इंक्लूड किया, बहुत सारे स्टेट पीएससी में इन्होंने पूछा, बहुत सारे एमपी पीएससी में, यूपी पीएससी में, बहुत सारे स्टेट पीएससी में पूछा गया। ये क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा है सीबीआई के एग्जाम में, बहुत ही लेटेस्ट का पेपर है। पूछा गया था कौन सा नियोलिथिक साइट है। तो अभी वही मैंने कहा कि साउथ इंडिया में आप स्पेसिफिकली मार्क कर लीजिए, क्योंकि अभी ये पैटर्न में है, बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे पूछे जा रहे हैं और टफ हो जाता है ये। तो इस कारण से जब आप नियोलिथिक की हम बात करेंगे तो साउथ इंडिया में दो थे, कौन कौन से, एक हल्लूर और दूसरा पय्यमपल्ली। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हल्लूर। तो बस वही सिक्स क्लास की एनसीईआरटी में है, बट इतना हमें याद रखना मुश्किल रहता है। तो वही बात है ना, जो भी दस बीस साइट हैं एनसीईआरटी में ये दिए हुए, इतना तो हम एटलीस्ट ध्यान रखें ही। तो मेहरगढ़ है तो देखिए बार बार पूछते हैं एनसीईआरटी में क्यों की है। तो अगर आप ध्यान से लेक्चर सुन रहे हैं, इस क्वेश्चन का आंसर करिए। क्या पूछा गया, मीजोलिथिक पीरियड में एनिमल डोमेस्टिकेशन के जो एविडेंसेज हैं, जो साइट्स हैं, वो कहाँ से देखने को मिले, ओडाई, बोरी, बागौर या लखनिया। तो अभी मैंने क्या बताया था, बागौर राजस्थान में जो है ये मीजोलिथिक पीरियड का साइट है, बट यहाँ हमें एनिमल डोमेस्टिकेशन देखने को मिला है। बाकी के ऑप्शन में ये थोड़ा लखनिया ध्यान रखिएगा, यहाँ पे ह्यूमन बरियल के एविडेंस देखने को मिले हैं।
नाउ नेक्स्ट देखिए, तो अभी हमने चिरांद की बात करी थी मैपिंग में, ये बीपीएससी का एग्जाम है इसलिए चिरांद पूछा, स्पेसिफिकली अलग से नहीं पूछेंगे, बट एनसीईआरटी में है इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को कवर किया है। एक भी इररिलेवेंट नहीं करेंगे और एक भी इंपॉर्टेंट स्किप भी नहीं करेंगे। और इन स्लाइड्स को प्रिपेयर करने में मुझे सात से आठ घंटे लग गए हैं सिर्फ एक लेक्चर के, क्योंकि क्वेश्चन काफ़ी अलग-अलग जगहों पे मिलते हैं, ए-, एक सेग्रीगेशन हर जगह क्वेश्चंस का देखने को मिलता है, तो उन्हें कंपाइल करना और बेसिकली एनसीईआरटी जब हम कवर करेंगे तो इसका बेनिफिट ये होगा कि जो स्लाइड्स मैंने प्रिपेयर करा, एनसीईआरटी में मॉडिफिकेशन करा, उसमें आपको हर टॉपिक में साथ में ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मिल जाएंगे। फायदा ये होगा कि जैसे ही आप एनसीईआरटी का रिविजन करेंगे साथ में ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रिवाइज कर लीजिए। तो ये जो चिरांद है ये ओल्डेस्ट कल्चर के बारे में पूछा गया कि ये किस तरीके का कल्चर है, पैलोलिथिक है, मीजोलिथिक है, तो ये नियोलिथिक है ना, आंसर होगा इसका ऑप्शन सी। तो ये देखिए ये नियोलिथिक वाले बॉक्स है, तो ये हम देख रहे हैं चिरांद है, कोल्डिहवा है, महागढ़ है, ये नियोलिथिक वाले साइट्स हैं। ना ये क्वेश्चन देखिए, ये सिविल सर्विसेज का है। आपसे पूछा गया चांदी यानी सिल्वर के एविडेंस कहाँ देखने को मिले, हड़प्पन कल्चर में, चैल्कोलिथिक कल्चर में, वैदिक टेक्स्ट में या सिल्वर पंच मार्क्ड कॉइन्स में। सबसे पहले एविडेंस की बात की जा रही है। सबसे पहले जो चांदी है ना, ये हमें चैल्कोलिथिक एज में नहीं देखने को मिला, ठीक है, क्योंकि चैल्कोलिथिक एज बेसिकली कॉपर के लिए जाना जा रहा था। तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा इसका ऑप्शन ए, हड़प्पन कल्चर। तो हड़प्पन कल्चर अपने सील्स के लिए जाना जाता है, तो इसमें हमें सिल्वर के भी सील्स देखने को मिले। सो, बधाई हो, हमने एक टॉपिक कवर कर लिया। नाउ हम क्विक रिकैप करते हैं। सबसे पहले मैंने आपको रॉबर्ट ब्रूस फुट का नाम बताया था, जिन्होंने फर्स्ट पैलियोलिथिक टूल को आइडेंटिफाई करने में मदद की और इस कारण से हम इन्हें, इनका काफ़ी अहम योगदान मानते हैं आर्कियोलॉजी में। हमने Stone age की बात करी, पाषाण काल की। तीन तरीके से हम डिवाइड करते हैं, old stone age, late stone age यानी मिडिल वाला, और तीसरा न्यू Stone age. तो जो ओल्ड Stone age है ऑब्वियसली ये पैलोलिथिक है, फिर मीजोलिथिक और ये Neolithic. One by one discuss करते हैं कि हमने अभी तक क्या-क्या पढ़ा है। तो जब हम पैलोलिथिक पीरियड की बात करते हैं, यानी पूरा पाषाण काल की, पैलोलिथिक यानी सबसे पुराने वाले Stone age की, तो इसमें हमने देखा कि ऑब्वियस ही बात है कोई डोमेस्टिकेशन नहीं किया गया, ठीक है, किसी तरह का कोई डोमेस्टिकेशन नहीं था, जानवरों को डोमेस्टिकेट नहीं किया जा रहा था, कोई एग्रीकल्चर नहीं था, ठीक है, नो एग्रीकल्चर। इसके बाद हमने देखा कि हैंड एक्स और इस तरीके से पुराने, काफ़ी पुराने टूल्स का यूज किया जा रहा था, चॉपर्स वगैरह थे, कई बार तो बोन के टूल्स हमें देखने को मिलते हैं। हाँ, एक बात नोट कर लीजिएगा, ओल्ड Stone age में ना, ये ओल्ड वाली एनसीईआरटी आर एस शर्मा में है, ओल्ड Stone age में आपको दो फेमस साइट देखने को मिलेंगे, पहला सोन वैली और दूसरा डिडवाना। देखिए आपको ध्यान होगा डिडवाना पे सिविल सर्विस में क्वेश्चन आया था, हालांकि वो ज्योग्राफी का क्वेश्चन था और बट ये अपनी हिस्ट्री से भी लिंक्ड है, ठीक है, क्योंकि डिडवाना में हमें पैलियोलिथिक के एविडेंसेस देखने को मिलते हैं, राजस्थान में ऑब्वियसली।
नाउ हम बात करते हैं मीजोलिथिक पीरियड की। मीजोलिथिक, तो मीजोलिथिक एज में हम, हमने क्या-क्या देखा कि सबसे पहली चीज़ तो ये कि रॉक पेंटिंग्स वगैरह देखने को मिलते हैं, बरियल देखने को मिलते हैं, रॉक पेंटिंग देखने को मिलते हैं। इसके बाद डोमेस्टिकेशन शुरू हो गया, ये खासियत है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट भी है कि डोमेस्टिकेशन शुरू हो गया है, जानवरों को डोमेस्टिकेट किया जा रहा है। मगर अगेन यहाँ पे हमें कोई खास एग्रीकल्चर नहीं देखने को मिलता है, बहुत ही लेटर स्टेज में देखने को मिलता है, और चूंकि वो एक्सेप्शन है इसलिए भर भर के उस पर क्वेश्चन आए हैं, तो वो आपको ध्यान होगा, अभी हमने ये डिस्कस किया। इसके बाद हाँ, जो टूल्स हैं उनका साइज थोड़ा छोटा हो गया, तो हमें माइक्रोलिथ्स देखने को मिल रहे हैं मीजोलिथिक पीरियड में। तो इनमें कुछ साइट्स हमने कवर किए थे मीजोलिथिक वाले पीरियड में, जिनमें एक तो बागोर है ही, बागोर पे काफ़ी सारा क्वेश्चन भी हमने कवर किया राजस्थान में। इसके अलावा भीमबेटका के केव्स देखने को मिले, इस पे भी क्वेश्चन अभी हमने कवर किया, जम्मू कश्मीर पीएससी में रिसेंटली पूछा गया। इसके बाद बागोर, एक और ध्यान रखिएगा, आदमगढ़ भी है, ठीक है, एमपी में। मैप हालांकि मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, वहां आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। उसके बाद हमने नियो नियो Stone age की बात करी, यानी नियोलिथिक एज की। तो नियोलिथिक में हमने क्या-क्या कवर किया, सबसे पहले तो हमने यही बात करी कि अब जो है एग्रीकल्चर शुरू हो गया है, ठीक है, एग्रीकल्चर जो है शुरू हो गया है। और एग्रीकल्चर में भी सबसे पहले किस फसल को उगाया गया, तो बार्ले को, ठीक है, बार्ले को। इनमें हमने कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स की बात करी, जिसमें बुर्जा होम है, काफ़ी फेमस नियोलिथिक साइट है, जो कि पिट ड्वेलिंग साइट तो है ही, यानी इंसान जो है गड्ढे बना करके उनमें घर बना करके रह रहे हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि मास्टर्स के साथ डॉग्स को बरी भी किया जा रहा है बुर्जा होम में भी। इसमें कौन कौन से साइट्स हमने कवर करे, देखिए साइट्स के ऊपर जब क्वेश्चन आता है तो ज़्यादातर नियोलिथिक से ही आता है, ठीक है, 99% प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में मैंने देखा है। तो इसमें हमने कौन कौन से साइट्स कवर किए, एक तो बुर्जा होम हो गया, दूसरा हमने चिरांद कवर किया बिहार में, ठीक है। इसके बाद मेहरगढ़ जो कि अर्लीस्ट नियोलिथिक साइट माना जाता है, इस पर भी हमने दो तीन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कवर किया, पाकिस्तान में है मेहरगढ़। एक फेमस साइट है, ध्यान रखिएगा, बेलन वैली, ठीक है, बेलन वैली। तो बेलन वैली इसलिए जानी जाती है क्योंकि यहाँ पे आपको नियोलिथिक, चैल्कोलिथिक, आयरन एज, ये तीनों ही देखने को मिलेगा। एनसीईआरटी में मेंशन है तो थोड़ा पढ़ लेना चाहिए हमें इसके विषय में। That's it, बस इतना ही पढ़ना है आपको, इसके बाहर कुछ नहीं पढ़ना है। जहां तक हमने कवर करा Stone age में इतना मोर देन इनफ है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हमने कवर कर लिया और इसके एक्स्ट्रा अलग से आपको साइट्स नहीं याद करनी है। इसके बाद हमने क्या कवर किया था, चैल्कोलिथिक एज। तो फर्स्ट मेटल कौन सा यूज किया गया आपको ध्यान होगा, देखिए नाम में ही आंसर छुपा है, कॉपर। कॉपर का मतलब ही चैल्को होता है। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट साइट हमने कवर किया, गणेश्वर, गणेश्वर खैतरी माइंस।
तो ये चीज़ एक्चुअली ना एनसीईआरटी में भी है। देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया था सिविल सर्विसेज 2021 में, ये पीडीएफ में ही मैंने लिखा है, अलग से भी हम इसे कवर करेंगे। हिस्टोरिकल प्लेस दिए गए थे और किस कारण से ये जाने जाते हैं सिविल सर्विसेज 2021 में। तो बुर्जा होम था जो कि न्यू वाली एनसीईआरटी में भी है, ओल्ड एनसीईआरटी में भी है। उसके बाद चंद्रकेतुगढ़ था, ये भी आपको आर एस शर्मा में देखने को मिलेगा। गणेश्वर तो यहीं पे हम कवर करेंगे, और बुर्जा होम तो मतलब बिल्कुल सिक्स से ही शुरू है। ये देखिए यहाँ पढ़िए, तो बेसिकली ये बताया जा रहा है, एविडेंस हमें देखने को मिलते हैं खेतड़ी वाले रीजन में, जो कि ऑब्वियसली राजस्थान में है, जिसे आर्कियोलॉजिस्ट गणेश्वर जोधपुरा कल्चर के नाम से कहते हैं, क्योंकि गणेश्वर वाले साइट से संबंधित है। यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि इनमें हमें नॉन हड़प्पन पॉटरी देखने को मिल रहा है और अनयूजुअल वेल्थ देखने को मिल रहा है कॉपर ऑब्जेक्ट्स का, यानी काफी सारे कॉपर्स के जो बर्तन है या कॉपर के जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये हमें देखने को मिल रहे हैं। इस कारण से हम कहते हैं कि जो गणेश्वर है, जो कि खेतड़ी माइंस के पास है, ये चैल्कोलिथिक एज की साइट है। तो अब आप देखो सिविल सर्विस में इन्होंने क्या पूछा था, बुर्जा होम रॉक कट साइंस, तुरंत ही एलिमिनेट हो जाना चाहिए ना, ये तो नियोलिथिक साइट है, नियोलिथिक में कहाँ से रॉक कट आ जाएगा, काफी बाद में हम देखते हैं, ये तो ये तो पिट ड्वेलिंग साइट है, तो ये तो गलत हो गया। दूसरा इन्होंने पूछा था चंद्रकेतुगढ़, तो ये है ओल्ड एनसीईआरटी में, हम कवर करेंगे, ठीक है। टेराकोटा के लिए फेमस था गणेश्वर, ये तो अभी हमने देखा यहाँ पे, ये देखिए कॉपर के लिए फेमस है, तो वैसे भी एलिमिनेशन से भी आंसर थोड़ा आ रहा था इसका, टू एंड थ्री जो है इसका आंसर है। ये सब चीज़ें वैसे अभी हम पढ़ेंगे Harappan Civilisation के टाइम पे। उसके बाद हमने क्या क्या रिवीजन की हम बात कर रहे थे, तो ये तो हमने कवर किया ही। इसके बाद हाँ, डोमेस्टिकेशन डेफिनेटली देखने को मिलेगा चैल्कोलिथी में, क्योंकि ये तो नियोलिथिक से ही स्टार्ट हो गया है, तो एक बार जब स्टार्ट हो जाएगा तो बंद थोड़े होगा डोमेस्टिकेशन। इसके बाद कौन कौन से जीवों को, कौन कौन से जानवरों को इन्होंने डोमेस्टिकेट किया, बहुत सारे हैं, ठीक है, काव है, सीप है, गोट है, पिग्स, बफेलोज, डियर, बहुत सारे हैं। इसके बाद हाँ, बर्न्ट ब्रिक्स, तो बर्न्ट ब्रिक्स से ये एक्वेंटेड नहीं थे, ये बात हमने कवर करी चैल्कोलिथिक में। तो ऑब्वियस सी बात है ये कॉपर का एज है, तो यहाँ पे एक्सपर्ट कॉपर स्मिथ हमें देखने को मिलेंगे। सो अब आपको Stone age के लिए तमिलनाडु बोर्ड चाहे आप पढ़ लें, चाहे पूनम मैम की बुक पढ़ें, कोई भी बुक पढ़ें, आपको एक भी एक्स्ट्रा इन्फो नहीं मिलेगा, हमने सब कुछ कवर कर लिया है। अब देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करेंगे और ये एक बड़ा टॉपिक है, इसलिए ये लेक्चर दो पार्ट में डिवाइडेड है। फिलहाल तो अभी अप्रॉक्स आधे घंटे हम इंडस वैली सिविलाइजेशन के बेसिक्स कवर कर लेंगे, उसके बाद जो है previous year question next lecture में कवर कर लेंगे। तो आपको थीम्स एनसीईआरटी के लेक्चर अलग से नहीं देखने हैं, थीम्स एनसीईआरटी अलग से नहीं पढ़नी है। यहाँ पे मैं जितना करवाने वाला हूँ बस वही करना है, आपको बस एक काम करना है और वो है रिवीजन। इसके अलावा कुछ नहीं करना है। जो मैं मटेरियल दे रहा हूँ हिस्ट्री के लिए, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ, इससे आपका काम इजीली वो कवर हो जाएगा। देखिए फैक्ट्स बहुत ज़्यादा मिल जाएंगे अलग-अलग किताब में, बट उनको याद करने का कोई खास पर्पस आपको दिखेगा नहीं। सिंपल से सोर्सेज रखिए, एनसीईआरटीज फॉलो करिए, that's it. और इसके अलावा जो भी स्टैंडर्ड सोर्सेज हैं वो तो हम कवर कर ही रहे हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अभी हम इतने ज़्यादा करेंगे कि अब आप, आप खुद ही Stone age में भी आपको कॉन्फिडेंस आया होगा कि अगर अब इस टॉपिक से क्वेश्चन आता है तो हम ईजिली कवर कर सकते हैं।
तो देखिए, हम हड़प्पन सील की बात करेंगे सबसे पहले। ये जो Harappan Civilisation स्टार्ट हुआ ना, इसके बारे में हमें जानकारी कैसे मिलती है? क्या ये चीज़ें रिटर्न है? नहीं, क्योंकि रिटर्न की जो सील्स हैं उनमें बहुत सारे हमें स्क्रिप्ट्स देखने को मिलते हैं Harappan Civilisation में, बट वो डिसाइफर्ड ही नहीं है, उन्हें पढ़ा ही नहीं जा सका है। तो इस कारण से जो है हम इन चीज़ों के भरोसे, स्क्रिप्ट के भरोसे तो नहीं रह सकते। तो हमने सील्स वगैरह को डिस्कवर करना शुरू करा है आर्कियोलॉजिस्ट ने, और सील्स के आधार पर हमें बहुत सारी बातें बताई हैं। सील क्या होता है वो बहुत लोग फर्स्ट टाइम पढ़ रहे होंगे, तो देखिए सील कुछ इस तरीके का होता था और ये पत्थर से बना होता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग पत्थर नहीं होते, सॉफ्ट टाइप के होते थे, स्टेटाइट नाम के पत्थर से। बहुत बार यही पूछ लेते हैं कि ये जो Harappan Civilisation के जो सील्स हैं ये किस चीज़ के बने होते थे, तो ये स्टेटाइट के बने होते थे। एनसीईआरटी में आप देख सकते हैं ये। अब इनमें ना ये कुछ लिखा हुआ है या सिंबल बना हुआ है, जो भी आप कह लो, ये देखिए ये है ना, ये पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट है, पिक्चर्स है इनमें, बट इन्हें पढ़ा नहीं जा सका है। बट इस जो Harappan Civilisation के समकालीन जो सभ्यताएँ थी, खास तौर से अगर हम मिस्र और बाकी जगहों की सभ्यताएँ देखते हैं, इनमें काफ़ी सारी चीज़ें हम उनमें पढ़ पाए हैं, तो इस कारण से उनके बारे में हमें ज़्यादा नॉलेज है Harappan Civilisation के मुकाबले। तो हम Harappan Civilisation के बारे में कैसे जानते हैं? आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस से। आर्कियोलॉजिस्ट ने जो डिस्कवरी करी, जो एविडेंस प्रस्तुत किए, इसके आधार पर हम Harappan Civilisation के बारे में जानकारी रख पाते हैं। एक एक बात मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, अभी हर एक पर बेस्ड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो ध्यान से समझते चलिएगा। तो एनसीईआरटी के बॉक्सेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। इनमें जब आप एक इंपॉर्टेंट फैक्ट देखेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है कि हड़प्पन कल्चर में हम देखते हैं कुछ हमें डिस्टिंक्टिव ऑब्जेक्ट्स यानी खास वस्तुएँ देखने को मिलती हैं, जिनमें सील्स हैं। सील्स तो हैं ही, अभी हमने देखा ये स्टेटाइट के बने होते हैं पत्थर के। बीड्स हैं, बीड्स का मतलब अभी मैं समझाता हूँ। वेट्स हैं, स्टोन ब्लेड्स हैं। इवन हमें जो पकी हुई ईंटें भी देखने को मिलती हैं, ये भी एक खास फीचर है Harappan Civilisation का। तो अभी मेरे सामने सीएपीएफ का क्वेश्चन है, यूपीएससी सीएपीएफ 2020 का ये क्वेश्चन है। इसे आप अटेम्प्ट करिए पहले, उम्मीद है आपने अटेम्प्ट किया होगा। देखिए क्या कहा जा रहा है, सबसे डिस्टिंक्टिव मोस्ट वर्ड यूज किया है यूपीएससी ने इस क्वेश्चन में। मोस्ट डिस्टिंक्टिव आर्टिफैक्ट जो है Harappan Civilisation के क्या थे? पहला कहा जा रहा है स्टेटाइट से बने हुए सील, दूसरा कहा जा रहा है एक खास रेशियो के स्टैंडर्ड रेशियो के ईंटें, तीसरा कहा जा रहा है सोने की चूड़ियाँ यानी गोल्ड बेंगल्स, और चौथा कहा जा रहा है सिल्वर स्पिटून। तो ये ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर है सीएपीएफ का। देखिए क्या इन्होंने दिया है, स्टेटाइट सील है, ईंटों की बात की है, सोने की कंगन है, और जो स्पिटोन है इसका मतलब होता है पीकदान, ठीक है, चांदी के। बट यहाँ पे चूँकि इन्होंने कह दिया विशिष्ट, सर्वाधिक विशिष्ट, तो एनसीईआरटी में हम देख रहे हैं जब डिस्टिंक्टिव आर्टिफैक्ट्स की बात की जा रही है तो seal, beads, stone, blades, even baked bricks, यानी अगर हम उस क्वेश्चन में देखें सीएपीएफ वाले क्वेश्चन में, तो सील्स और बेक्ड ब्रीड्स ये जो हैं, यानी स्टैंडर्ड ईंटें जो हैं, इसके बाद सील्स हैं, ये डिस्टिंक्टिव आर्टिफैक्ट्स हैं। That means irrespective of the fact gold bangles present थे यानी डजेंट मैटर, आपको जब खास आर्टिफैक्ट की बात की जा रही है तो आप इसमें गोल्ड बैंगल्स को शामिल नहीं कर सकते हो। आंसर क्या बचा? Option B one and two only. Official answer है ये। और यही बात है, यही एनसीईआरटी की पावर है। ऐसे डिफिकल्ट क्वेश्चन भी एनसीईआरटी से ही फ्रेम किए गए हैं, साफ तौर से पता चल रहा है। और वर्ड्स प्ले भी बहुत अच्छे से किया गया और ऐसे क्वेश्चन सिर्फ यूपीएससी ही फ्रेम कर पाती है। यही बात मैं आपसे कहता हूँ। मॉक टेस्ट वाले टफ बनाने के चक्कर में रैंडम बनाएंगे, बट देखिए टफ क्वेश्चन कैसे बनते हैं एनसीईआरटी से। तो देखिए हड़प्पन साइट्स में कौन कौन सी फसलें थी, तो वीट था, बार्ली, लेंटिल, चिकपी, सीसेम, बहुत सारे जो है इवन मिलेट्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे, सारी चीज़ें थी ऑलमोस्ट। जब अच्छा एक जब हमने सील्स की बात करी तो सील्स में जो है काव का मेंशन नहीं देखने को मिलता। बहुत सारे जीव का यूज़ किया गया है सील्स में जो कि स्टोन की बनाई जा रही है स्टेटाइट की, बट इनमें काव का यूज नहीं किया गया, ये पूछा गया एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। तो हम सील्स की बात कर रहे हैं तो इसमें काफ़ी फेमस ये सील है, पशुपति सील। तो इनमें जो एनिमल्स मेंशन है उस पर क्वेश्चन बनता है। सिविल सर्विस में भी पूछा गया, बहुत ज़्यादा पूछते हैं। तो कौन कौन से एनिमल्स है देखिए, सबसे पहले तो ये एलिफेंट है। I know ये क्लियर नहीं है और ये एविडेंसेस जो हैं ये भी बहुत ज़्यादा क्लियर नहीं है, बट इन पे क्वेश्चन बने हैं। इसके बाद हम एलिफेंट के साथ ही हम टाइगर देखते हैं। इसके बाद राइनोसोरस है, ठीक है, राइनोसोरस, और इसके साथ ही एलिफेंट हो गया, टाइगर हो गया, राइनोसोरस हो गया। इसके बाद एक बफेलो है। ये चार एनिमल्स हमें देखने को मिलते हैं। क्वेश्चन यही बनता है कि कौन सा एनिमल नहीं, ऑप्शन में जनरली लायन रहता है, तो लायन जो है ये नहीं मेंशन्ड है, टाइगर मेंशन्ड है पशुपति सील में। कौन कौन से जानवर के रिमेन्स देखने को मिलते हैं Harappan Civilisation में? बहुत सारे हैं, देखिए सीप है, गोट है, बफेलो है, पिग है, घड़ियाल है, बोर डियर, बहुत सारे हैं ऑलमोस्ट, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये। बट हॉर्स वाली बात अभी आएगी, ठीक है, वेट करिए उसके लिए। Most debatable question. ना एग्रीकल्चर की बात करते हैं तो देखिए Harappan Civilisation में एग्रीकल्चर तो हो ही रहा था ऑब्वियसली, तो इसमें क्या किस तरीके से हो रहा था, तो हम बात करते हैं हल की, ठीक है, यानी प्लो की। जब हम प्लो की बात करते हैं तो इनमें टेराकोटा मॉडल के प्लो देखने को मिलते हैं। क्या है ये टेराकोटा मॉडल? देखिए मिट्टी होती है ना जिससे घड़े वगैरह बनाए जाते हैं, मिट्टी के बर्तन बनाए जा रहे हैं, तो उस मिट्टी की हम बात कर रहे हैं। तो उस तरीके के प्लो भी हमें देखने को मिलते हैं मिट्टी के, किनमें, तो चोलिस्तान में, बनवाली में। इसके बाद आर्कियोलॉजिस्ट ने यह भी देखा कि एविडेंस मिले हैं जुते हुए खेतों के, प्लोड फील्ड के, यानी प्लोइंग होती थी, that means कहाँ पे, कालीबंगन में। बहुत पूछते हैं साइट्स के फीचर, किस साइट में क्या मिलता है, तो इनमें ये कालीबंगन के बारे में पूछते हैं, कालीबंगन किस लिए फेमस है। प्लोड फील्ड जो है हमें देखने को मिले हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन के तहत।
तो कालीबंगन में जो प्लोड फील्ड हमें देखने को मिले हैं, ये ईयरली हड़प्पन फेज में देखने को मिले हैं। अभी हम देखेंगे जिस तरीके से हमने Stone age को डिवाइड किया था स्टडी में ताकि आसानी हो, उसी तरीके से हड़प्पन फेज को भी हम ईयरली मैच्योर में डिवाइड करते हैं। तो ये स्टार्टिंग वाला फेज में हम देखते हैं कि ईयरली हड़प्पन फेज में प्लोड फील्ड हमें देखने को मिले हैं। बहुत ही सुंदर क्वेश्चन अभी यूपीएससी ने फ्रेम किया, इवन काफ़ी डिफिकल्ट था, इतना याद रख पाना भी मुश्किल होता है। अभी हम उस क्वेश्चन को कवर करेंगे, देखिएगा आप। उसके बाद हम देखते हैं कि फील्ड में दो सेट ऑफ रो देखने को मिलते हैं राइट एंगल में, ठीक है, इस तरीके से, ताकि दो जो है अलग-अलग क्रॉप को लगाया जा सके। तो ऑब्वियसली काफ़ी ये ट्रेंड है एक तरीके से एग्रीकल्चर में, क्योंकि एक साथ दो दो क्रॉप्स ये उगा रहे थे। मैं बेसिकली इस क्वेश्चन की बात कर रहा था, ये भी बहुत ही रिसेंटली एनडीए में पूछा गया यूपीएससी के द्वारा। ट्राई करिएगा पहले खुद से। तो पहला स्टेटमेंट में क्या कहा जा रहा है, टेराकोटा मॉडल, यानी वही मिट्टी वाले जो मॉडल्स हैं प्लो में, ये हमें चोलिस्तान और बनवाली में देखने को मिले। तो ये तो अभी हमने कवर किया, डायरेक्टली एनसीईआरटी से स्टेटमेंट पिक्ड है। दूसरा कहा जा रहा है कि हमें प्लोड फील्ड के एविडेंस देखने को मिले कालीबंगन में। बहुत ध्यान से पढ़िएगा, यहाँ इन्होंने लिख दिया मैच्योर फेज में, मैच्योर फेज में नहीं ईयरली फेज में थे ना, अभी हमने कवर किया। तो वही बात तो मैं कह रहा हूँ कि यूपीएससी को जब डिफिकल्ट क्वेश्चन फ्रेम करना रहेगा तो देखिए किस तरीके से फ्रेम करेगी यहाँ से, मतलब एक एक लाइन पे जो है क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है। और यही मैं कहता हूँ कि एनडीए, सीडीएस में, सीएपीएफ में डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से फ्रेम होते हैं, इवन सिविल सर्विस में भी काफ़ी सारे होते हैं। इसके बाद ये तो हमने ये तो अभी कवर कर लिया चोलिस्तान और बनवाली वाला, कि यहाँ पे हमें टेराकोटा मॉडल देखने को मिला। इसके बाद ये वाला पार्ट भी सेम टू सेम है कि वही दो सेट ऑफ फरो देखने को मिल रहे हैं ताकि दो क्रॉप लगाया जा सके। तो आंसर क्या वन टू एंड थ्री होगा? नहीं, आंसर होगा वन एंड थ्री। तो यही हमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बताता है कि हम किस चीज़ पे कितना एम्फेसिस डाल रहे हैं। एक अगला पॉइंट देखिए यहाँ पे, जो कैनाल्स हैं यानी जो नहरें हैं, इनके ट्रेसेस हमें देखने को मिले हैं सोरटू घाई में अफगानिस्तान में। अच्छा, अभी जो हमने क्वेश्चन कवर किया, same question Jammu Kashmir PSC में भी रिसेंटली पूछा गया, इंडस वैली सिविलाइजेशन से संबंधित। पहला ये कह रहे हैं वही टेराकोटा मॉडल हमें बनवाली में देखने को मिले, ऑब्वियसली देखने को मिले। दूसरा कहा जा रहा है कि प्लोड फील्ड के साइट्स हैं कालीबंगन में हैं, अभी हमने कवर किया। कैनाल्स के जो ट्रेसेस हैं ये सोरतुगाई में देखने को मिले, तो अभी हम पढ़ करके आए। तो आंसर क्या होगा, वन टू एंड थ्री। मतलब ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं रिसेंटली स्टेट पीएससी में भी, यूपीएससी में भी, तो इन पे हमें फोकस करना है। मैप में भी थोड़ा देख लीजिए, देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन में ना ये आपको काफ़ी दूर में यानी अफगानिस्तान में जो है सोरतुगाई देखने को मिलेगा। तो एक तो कैनाल वाली खासियत हो गई, तो कैनाल के लिए आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद वाटर रिजर्वोयर, वाटर का मतलब वाटर रिजर्वोयर का मतलब इस तरीके से रिजर्वोयर जलाशय बनाए जा रहे होंगे जिसमें वाटर स्टोर करके रखा जा सके, और इसके रिमेन्स हमें धोलावीरा में देखने को मिलते हैं, धोलावीरा गुजरात में। क्यों? ताकि मे भी हो सकता है पानी को स्टोर किया जा सके, ताकि एग्रीकल्चर किया जा सके, तो धोलावीरा इसके लिए फेमस है।
तो ये क्वेश्चन देखिए सीडीएस में इन्होंने सबसे पहले पूछा एनसीईआरटी से ही बेसिकली वाटर मैनेजमेंट के लिए कौन सा शहर जाना जाता है? तो ऑब्वियस सी बात है, जब वाटर का रिजर्वोयर बना रहे हैं वही तो वाटर मैनेजमेंट है। तो आंसर क्या होगा? धोलावीरा। अब ये चीज़ आप देखिए यहाँ पे सिविल सर्विस में इन्होंने पूछा था 2021 में, इन्होंने कहा था कि कौन सा जो एंशिएंट टाउन है ये अपने वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम के लिए जाना जाता है। यहाँ पे हमें डैम्स देखने को मिलते हैं, रिजर्वोयर्स देखने को मिलते हैं, जलाशय देखने को मिलते हैं। तो अब ये क्वेश्चन सिविल सर्विसेज 2021 में पूछा गया। ऑब्वियस सी बात है, हम बात कर रहे हैं धोलावीरा की, बट ये डायरेक्टली सीडीएस का रिपीट क्वेश्चन है, जैसा कि हम देख पा रहे हैं। इक्कीस बारह वाला, दो हज़ार बारह वाला क्वेश्चन 2021 में पूछ लिया गया। इसके बाद ये देखिएगा, अभी भी ये सिलसिला थमा नहीं है। 2022 में भी यूपीएससी ने पूछा सीडीएस के एग्जाम में, लार्ज सिस्टर्न, रिजर्वॉयर, ये सब हमें देखने को मिल रहे हैं। कहाँ पे? ऑब्वियस सी बात है धोलावीरा में। और भी इन्होंने 2021 में भी सीडीएस में पूछा था धोलावीरा। उस टाइम वैसे ये न्यूज़ में था, डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था, क्योंकि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का टैग मिला था। बट जो भी हो, हम अपने बेसिक्स को ही स्ट्रॉन्ग करेंगे। न्यूज़ में तो हर दूसरी चीज़ ही रहती है। उसके बाद देखिए हम बात करते हैं मोहनजोदाड़ो की। तो ये एक प्लान्ड अर्बन सेंटर था, जो Harappan Civilisation है ना, ये अर्बन सिविलाइजेशन थी, ठीक है, नगरीय सभ्यता थी। तो इसमें जो मोहनजोदाड़ो है ये सबसे फेमस साइट है और फर्स्ट साइट है ये हड़प्पन के बाद डिस्कवर्ड होने वाला। हड़प्पन ऑब्वियसली जो है first site to be discovered was Harappa. हाँ ठीक है, क्योंकि इसी कारण से हम Harappan Civilisation का नाम देते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन को। इंडस नदी के तट पर थी तो इंडस वैली सिविलाइजेशन, लेकिन सबसे पहले साइट जो डिस्कवर हुई वो थी हड़प्पा, इसलिए Harappan Civilisation भी कह देते हैं। उसके बाद मोहनजोदड़ो ही डिस्कवर हुई थी। और मोहनजोदड़ो की जब हम बात करते हैं तो इनमें जो सेटलमेंट्स है ना, ये दो सेक्शन में डिवाइडेड हैं, एक हायर है और दूसरा हमें लोअर देखने को मिलता है। बेसिकली हम सिटाडल बोलते हैं इसके लिए। ये आप देखो कुछ कॉम्प्लेक्स सा इन्होंने इमेज भी दिया हुआ है, यहाँ पे ये सिटाडल है एनसीईआरटी में। तो यही चीज़ इन्होंने बताई है यहाँ पे कि सिटाडल है, हायर है, लोअर है, दो तरीके के सिटाडल बेसिकली देखने को मिल रहे हैं। तो एनसीईआरटी के बॉक्सेस इंपॉर्टेंट होते हैं। देखिए यहाँ पे इन्होंने क्या बताया कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो है ना, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो कि आर्कियोलॉजी के डिपार्टमेंट से जुड़ी हुई है, इसके जो फर्स्ट डायरेक्टर जनरल थे उनका नाम था कनिंघम। अब ये क्वेश्चन बहुत बार, दो दो बार आई थिंक सीडीएस में, ईपीएफओ में बहुत बार पूछा गया है, तो थोड़ा ध्यान आप रख सकते हैं इसके विषय में। फर्स्ट जो है डायरेक्टर जनरल कौन थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के? कनिंघम। हाँ, इवन you EPFO में भी पूछा गया है, सीडीएस में भी कई बार पूछा गया है। जैसे ये क्वेश्चन आप देखिए, ये यूपीएससी सीएपीएफ में पूछा गया था, पहले आप अटेम्प्ट करिए इसे।
तो इन्होंने कुछ डिस्क्रिप्शन दिया, उसके आधार पे आपको बताना था कि शहर की बात की जा रही है, किस साइट की बात की जा रही है। तो जो सेटलमेंट है वो दो हिस्सों में डिवाइडेड है, पहला स्मॉलर है, दूसरा, हाँ स्मॉलर है बट हायर है, और दूसरा जो है लार्जर है बट लोअर देखने को मिलता है। यानी हायर वाला पार्ट स्मॉलर है और लार्जर वाले पार्ट जो है ये हमें लोअर में देखने को मिल रहा है। तो आर्कियोलॉजिस्ट ने क्या डिजिग्नेट किया, इसके लिए सिटाडल वर्ड को यूज किया आर्कियोलॉजिस्ट ने, यानी पुरातत्ववेत्ताओं ने, और लोअर टाउन का इस्तेमाल किया। तो जो अपरेज्ड पार्ट था ना, इसे सिटाडल कहा गया। उसके बाद दोनों ही वॉल थे, यानी दोनों में ही आपको वॉल्स देखने को मिल रहे थे। इसके बाद बहुत सारे जो बिल्डिंग्स या प्लेटफॉर्म्स पर थे जिनमें फाउंडेशंस थी। तो पूछा जा रहा है किस साइट की हम बात कर रहे हैं। तो अभी तो ये काफ़ी ज़्यादा इन्होंने डिस्क्रिप्शन दे दिया, यही पार्ट काफ़ी था आंसर के लिए। ठीक है, मोहनजोदड़ो की हम बात कर रहे हैं क्योंकि दो सेक्शन में तो यही पर्टिकुलर पार्ट डिवाइडेड था। सिटाडल देख के भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। रोड्स वगैरह की बात करते हैं, रोड्स किस तरीके के थे, तो देखिए जो रोड्स और स्ट्रीट्स है ना, ये ग्रिड पैटर्न पे हमें देखने को मिलते हैं, यानी आपस में एक दूसरे को राइट एंगल में कट करते थे। अटेम्प्ट करिए इस क्वेश्चन को, सीडीएस का है। पहला स्टेटमेंट क्या कहा जा रहा है, roads were not always absolutely straight and did not always cross one another at right angle. यानी जो सड़कें हैं ये हमेशा सीधी नहीं होती थी और हमेशा ही राइट एंगल पे कट नहीं करती थी। दूसरा ये कहा जा रहा है एक स्ट्राइकिंग फीचर था, यानी एक खासियत देखने को मिलती है कि जो ईंटों का साइज है ये यूनिफॉर्म है, एक जैसे हैं। आंसर क्या होगा इसका? आंसर जो है ऑब्वियस सी बात है, रोड्स कट तो करते थे स्ट्रेट में, यानी 90 डिग्री में एक दूसरे को कट करते थे, बट हमेशा तो ये पॉसिबल नहीं है ना। कोई भी सेटलमेंट जो इतने बड़े एरिया पे है, एक गाँव में ही ऐसा नहीं हो सकता कि रोड से सीधे हों, एक तरीके से हों, सारे 90 डिग्री पे कट कर रहे हों, बिल्कुल नहीं हो सकता है। सेटलमेंट के लिए ये बात कैसे सही, कैसे सही हो सकती है? तो इस कारण से हम बोल रहे हैं पहला स्टेटमेंट सही है, गलत नहीं है। ध्यान से पढ़िए, कह रहा है इन्होंने स्टेटमेंट में ही कह दिया है कि हमेशा राइट एंगल पे नहीं कट करते। सही बात तो है, हमेशा कहाँ राइट एंगल पे कट कर रहे हैं, मैक्सिमम जगहों पे राइट एंगल पे कट कर रहे थे। दूसरा एवरेज साइज जो है ईंटों का, ये भी जो है बिल्कुल सही बात है, सेकंड स्टेटमेंट भी सही है, क्योंकि ये तो खासियत ही है ना, Harappan Civilisation इसी कारण से ही जानी जाती है कि स्टैंडर्डाइज्ड ब्रिक्स के हमें रिमेन्स देखने को मिल रहे हैं। तो यही बात है ना, फिर जो कोचिंग वाले जो क्वेश्चंस बनाएंगे या जो टेस्ट सीरीज में क्वेश्चन रहेंगे वो आपको कंफ्यूज करने का कोशिश करेंगे। बस जिस तरीके से यूपीएससी ने इस स्टेटमेंट को लिखा है उस तरीके से तो सिर्फ यूपीएससी ही लिख सकती है। ठीक है, तो आंसर क्या है इसका, बोथ वन एंड टू। तो इसलिए एनसीईआरटी जो है ना, यहाँ पे देखिए अप्रोक्सीमेट वर्ड का यूज किया है इन्होंने, अप्रोक्सीमेट ग्रिड पैटर्न देखने को मिल रहा है, राइट एंगल पे ये कट कर रही है। ये सारे पीवाईक्यूज पीडीएफ में ही एम्बेडेड है, तो जब आप रिवीजन करेंगे तो आपको काफ़ी टाइम सेव होगा। दो पीडीएफ्स मिलेंगी, एक तो क्वेश्चन जिनमें है और जिनमें कुछ एक्स्ट्रा बातें मैंने लिखी इंपॉर्टेंट वाली, ठीक है, Crash course के पार्ट में। और ये बुक्स जब आपको मिलेंगी बुक्स की पीडीएफ, तो बुक्स की पीडीएफ में सिर्फ आपको हाईलाइटेड पार्ट पढ़ना है, बहुत ही कम टाइम में आप रिवाइज कर लेंगे। अब बात करते हैं बरियल्स की, किस तरीके से दफनाया जाता था।
Harappan Civilisation के टाइम पे। तो इन्होंने क्या बताया है कि बरियल्स को देखिए स्टडी करने की परंपरा बहुत पहले से देखने को मिल रही है, चाहे आप किसी भी सिविलाइजेशन की बात कर लें, बरियल्स के स्टडी से काफ़ी चीज़ों का आइडिया लगता है। और इसके बाद देखिए जब हम Harappan Civilisation के बरियल्स की बात करते हैं तो जो डेड है इन्हें पिट में रखा जाता था। इसके बाद हम डिफरेंसेस देखते हैं बरियल पिट्स में भी, और ख़ास बात थोड़ा समझते हैं। देखिए कुछ जो ग्रेव्स हैं ना, यानी कुछ जो कब्र हैं, इनमें पॉटरी और ऑर्नामेंट्स भी देखने को मिलते हैं, यानी बर्तन भी हैं, मिट्टी वाले भी हैं, इवन ऑर्नामेंट्स भी हैं, यानी जो आभूषण के सामान है ये भी देखने को मिलते हैं। अच्छा, ऐसा क्यों होता होगा? मैं भी ये सोचते होंगे कि जीवन के साथ भी जीवन के बाद भी, यानी मरने के बाद भी ज्वेलरीज वगैरह यूज़ कर ही लो आप। और इस कारण से हमें दोनों ही, मेन और वीमेन दोनों के केस में हमें ज्वेलरी जो है ये बरियल्स में देखने को मिलते हैं। इनफैक्ट आप देखोगे तो जो एक्सकेवेशंस हुआ, यानी जो खुदाई देखने को मिली सिमेट्री में हड़प्पा में मिड नाइनटीन एटीज़ में, तो इनमें हम देखते हैं कि सेल रिंग्स यानी अंगूठियां भी जो है तीन हमें देखने को मिली, जो कि एक जेस्पर थी, यानी एक काफ़ी फेमस स्टोन होता है जेस्पर। इसके बाद बीड के देखने को मिले और बहुत सारे छोटे-छोटे बीड्स भी देखने को मिले। तो वही बात है कि ज्वेलरीज देखने को मिल रही है। बट हाँ, एक बात समझिएगा कि ज्वेलरी वाली बात तो है, बट ये भी अगेन ऐसा नहीं है कि मतलब हर साइट्स पे ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना कि हर ग्रेव पे ज्वेलरी मिलेगी। हाँ, देखने को मिलते हैं और ऑब्वियसली ये ज्वेलरीज महंगी होती होंगी उस टाइम भी, अभी भी। तो इस, इस, इस कारण से जो हम देखते हैं कि हड़प्पन जो है हमेशा ही प्रीशियस चीज़ों को डेड के साथ बरी करने में बिलीव नहीं रखते थे। अच्छा, और भी खासियत देखिए, कुछ इंस्टेंसेस में हम देखते हैं कि जो डेड है इन्हें कॉपर मिरर के साथ बरी किया जा रहा है, यानी कॉपर के आईने हैं, मिरर्स हैं। तो अभी रिसेंटली यूपीएससी सीबीआई का पेपर हुआ था, इसमें आप देखो ये इन्होंने सेकंड स्टेटमेंट में कहा भी था कि ऑर्नामेंट्स और प्रीशियस मेटल्स जो हैं ये डिफरेंट साइट्स में देखने को मिले, और इसके साथ ही एक्सक्लूसिव यूज जो है बर्न्ट ब्रिक्स का ये हमें देखने को मिला। तो दैट मीन्स ऑर्नामेंट्स मेटल्स वाले ये जो बरियल्स वाले क्वेश्चन है ये अभी भी पूछे जा रहे हैं, क्योंकि ये अभी रिसेंटली यूपीएससी ने पूछा है। रिसेंटली यूपीएससी के द्वारा सीआईएसएफ वाला भी पेपर लिया गया था, इसमें भी आप देखोगे तो इन्होंने हड़प्पन बरियल्स के बारे में क्वेश्चन पूछा, और यहाँ ध्यान से आप पढ़ो तो इन्होंने कह दिया है कि मिरर्स वगैरह ये बरी नहीं करते थे, बट अभी तो हमने देखा ना कि कॉपर मिरर्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, कॉपर मिरर्स थे, तो इस कारण से ये गलत हो जाता है और आपसे गलत ही पूछा गया था। बाकी सही है, ये तो स्टेटमेंट्स अभी हमने एनसीईआरटी में कवर किया, पिट्स में बरियल्स हैं, इसके बाद अलग-अलग तरीके से देखने को मिल रहे हैं बरियल पिट्स, ऑर्नामेंट्स जो हैं ये भी बरियल्स में देखने को मिल रहे हैं। तो जनरल स्टेटमेंट पे जाइए, ठीक है, बिल्कुल रिजिड मत हो जाइए कि, और खास करके नोट, नोट आए तो और ज़्यादा संभल जाइए। उसके बाद लग्जरियस आइटम की बात करते हैं, तो हाँ लग्जरीज का यूज काफ़ी ज़्यादा किया जा रहा था, ठीक है, और इससे इसके फालतू इन चीज़ों को नहीं पढ़ना है, ठीक है, इनमें टाइम वेस्ट नहीं करना है।
काफ़ी इजीली आप सॉल्व कर लेंगे और हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो कर ही रहे हैं, हम देख रहे हैं इनका नेचर। जैसे आप देखिए, ये तो खैर अभी हमने कवर कर ही लिया, ठीक है, सी I S F वाले क्वेश्चन को, बट इसके बाद आप देखिए इंपॉर्टेंट बातें जो है वो हम कवर कर रहे हैं और अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में कुछ भी छूटने वाला नहीं। अब इनमें कुछ फैक्चुअल डाटा है। देखिए जो रेड से हाईलाइटेड रहेंगे ना इस पीडीएफ में, ये हमेशा ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रहेंगे, ध्यान रखिएगा। तो नागेश्वर और बालाकोट की बात की जा रही है, ये दो Harappan Civilisation के साइट्स हैं और दोनों ही आप देखोगे तो तट पर देखने को मिलेंगे, समुद्र तट पर, कोस्ट पर। तो चूंकि ये समुद्र तट पर थे इसलिए सेल ऑब्जेक्ट्स, सेल ऑब्जेक्ट्स मतलब वो सीपियां होती है ना समुद्र के तट पर, देखा होगा आपने, ठीक है। तो उन, उनके निर्माण के लिए स्पेशलाइज्ड सेंटर थे, यानी इनसे बहुत सारी चीज़ें सीपियों से बनाई जाती थी, जैसे बेंगल्स हो गए, चूड़ियाँ हो गई, लेंडल्स हो गए, लेडल्स हो गए, बहुत सारी चीज़ें जो है इनमें बनाया जाता था। तो आपको ध्यान बस ये रखना है कि नागेश्वर और बालाकोट सेल ऑब्जेक्ट्स के लिए फेमस थे। तो नागेश्वर और बालाकोट देखिएगा, ये गुजरात में देखिए, बिल्कुल कोस्ट में देखिएगा, यहाँ पे नागेश्वर है और बालाकोट देखिए पाकिस्तान में, बट ये भी कोस्ट पर है। तो ये कोस्टल होने के कारण सेल ऑब्जेक्ट्स के लिए फेमस थे। तो बस वीडियो पोस्ट करिए और क्वेश्चन सॉल्व करिए। यूपीएससी कंबाइंड जियो साइंटिस्ट में रिसेंटली उन्होंने पूछा था कि जो कौन सा सेंटर है वो सेल ऑब्जेक्ट के लिए निर्माण के लिए बहुत प्रसिद्ध था, स्पेशलाइज्ड था। तो आंसर क्या है इसका? बालाकोट। अभी हमने ये कवर किया क्योंकि ये तट पर था। इसके बाद ये क्वेश्चन देखिए, अगेन ये यूपीएससी एनडीए में पूछा गया 2021 में। आपसे पूछा गया सेल ऑब्जेक्ट के निर्माण के लिए कौन सा स्पेशलाइज्ड सेंटर था। जरा भी फर्क है क्या क्वेश्चन में? नहीं। क्या होगा? बालाकोट। तो ये चीज़ तो खैर आपको पीडीएफ में मिल ही जाएगी। और इसके बाद आप ये क्वेश्चन देखो, पीडीएफ में जब आप रिवीजन करेंगे तो आपको साथ के साथ ही देखिए साइड मार्जिन्स में जो है क्वेश्चंस मिल जाएंगे या अलग से पेज में भी एडेड हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, हाँ ये क्वेश्चन मुझे कवर करना था, ठीक है, अच्छा हुआ ये मुझे दिख गया यहीं पे। इसमें देखिए क्या पूछा गया था आपसे, या पहले अटेम्प्ट कर लीजिए फिर हम इसे कवर करेंगे। तो उम्मीद है आपने इसे अटेम्प्ट किया होगा। देखिए क्या कहा जा रहा है, बहुत ही चार स्टेटमेंट, चार ऑप्शन वाले क्वेश्चन है। इसमें आपसे कहा जा रहा है कि कौन सा जो है स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, नॉट पे आपको फोकस करना है। बीड मेकिंग की बात की जा रही है और वो भी मेच्योर हड़प्पन क्राफ्ट में। तो बीड का मतलब क्या होता है? बीड मेकिंग का मतलब ये है जो छोटे कीमती पत्थर होते हैं ना, जिनसे कई बार माला और कई सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। इमेज भी मैं दिखा देता हूँ एनसीईआरटी वाली। हाँ बिल्कुल, कुछ इस तरीके का आप कह सकते हो। देखिए ये, ये वाले पार्ट्स। तो पहले ऑप्शन में तो यही कहा इन्होंने कि जो हड़प्पन बीड्स है ना, ये बहुत तरीके के थे, गोल्ड के, कॉपर के, सेल के, लापिस लाजुली के, आइवरी के, और बहुत सारे सेमी प्रेशियस स्टोन यानी कीमती जो पत्थर हैं इनसे बनाए जा रहे थे। जनरल स्टेटमेंट है, कोई भी इसे गलत नहीं कहेगा, नॉट ट्रू हमसे पूछा गया। दूसरा ये कहा जा रहा है आर्कियोलॉजिस्ट ने आइडेंटिफाई किया बीड मेकर के शॉप्स को, क्योंकि आपको असेंबलेज देखने को मिले अनफिनिश्ड ऑब्जेक्ट के, यानी जो ऑब्जेक्ट्स हैं ना वो कई बार कंप्लीट नहीं थे, मतलब आधे थे, और इस तरीके से आर्कियोलॉजिस्ट ने अंदाज़ा लगाया कि बेसिकली ये दुकानें होंगी बीड्स जहाँ बनते होंगे, ठीक है, इस तरीके के जो माला है और कई सारी चीज़ें जो है ये बनती होंगी, किनसे, बहुत सारी धातुओं का यहाँ पे प्रयोग किया जा रहा है। तीसरा कहा जा रहा है कि चन्हुदड़ो में, चन्हुदड़ो क्या है, एक साइट है, हड़प्पन साइट, इनमें टूल्स, फर्नेस और बीड्स जो हैं बहुत सारे स्टेजेस के देखने को मिल रहे हैं। चौथा कहा जा रहा है जो बनवाली है, इनमें बहुत सारे बीड्स जो है फिनिश्ड देखने को मिले, सेमी फिनिश्ड देखने को मिले, अनफिनिश्ड देखने को मिले। पहला और दूसरा तो जनरल स्टेटमेंट है, कंफ्यूजन आई होगी तो सी और डी में, but nothing is supreme than NCERT। देखिए कैसे चन्हुदड़ो को लोकेट करने की बात की जा रही है, अभी कर लेते हैं। ये छोटा सा सेटलमेंट था, करीब सात हेक्टेयर से भी कम का, मोहनजोदड़ो बहुत बड़ा है इसके मुकाबले। तो ये जो चन्हुदड़ो है ना, ये क्राफ्ट प्रोडक्शन के लिए फेमस था, मतलब यहाँ पे काम हो रहे थे बेसिकली, बीड बनाए जा रहे थे, सेल कटिंग था, वो जो अभी हमने सीपीओ की बात करी ना, सीपीओ को कट करके आभूषण वगैरह बनाए जा रहे हैं, इसके लिए फेमस था। मेटल के काम किए जा रहे थे, धातुओं से भी बहुत सारी चीज़ें बनाई जा रही थी, सील्स वगैरह बनाए जा रहे थे, सील्स को हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा कि इस एक तरीके से ये स्टोन के बनते हैं। वेट मेकिंग, मतलब बहुत सारे काम हो रहे थे चन्हुदड़ो में, ठीक है। तो यही बात आपको समझनी है यहाँ पे कि चन्हुदड़ो जो है ये बीड मेकिंग के लिए काफ़ी फेमस साइट थी। मैप में भी थोड़ा लोकेट कर लेते हैं, तो ये हमारा राजस्थान और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा पाकिस्तान में चन्हुदड़ो। ये बात तो बनवाली के लिए नहीं है ना, ये बात तो किसके लिए है, ये बात हम चन्हुदड़ो के लिए देख रहे हैं। चन्हुदड़ो में हमें बहुत सारे जो हैं बीड्स देखने को मिल रहे हैं, कुछ फिनिश्ड हैं, कुछ अनफिनिश्ड हैं, ठीक है। तो इस क्योंकि ये सेंटर था तो यहाँ पे बहुत सारी दुकानें होंगी, तो जब सेटलमेंट खत्म हुआ तो ये बीड्स रह गए, कुछ कंप्लीट रहे, कुछ अनकम्प्लीट रहे। आई होप आप समझ पा रहे हैं। तो ये बात नॉट करेक्ट है, आंसर क्या है, डी। जैसे ये क्वेश्चन देखिए, मैंने कहा ना रिसेंट वाले स्टेट पीएससी के क्वेश्चन भी बहुत रेलेवेंट है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन में बीड मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री कहाँ थी, तो कहाँ थी ये, चन्हुदड़ो में। आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। तो बीड्स बनाए जा रहे थे, हमने देखा काफ़ी सारे कंप्लीट थे, काफ़ी सारे अनकम्प्लीट थे। ये क्वेश्चन तो हमने कवर कर ही लिया। यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं कवर करूंगा। मटेरियल्स की हम बात कर रहे हैं Harappan Civilisation की। तो नागेश्वर और बालाकोट ये तो हमने कवर कर ही लिया, जहाँ पे सेल्स जो है अवेलेबल थे। क्यों? क्योंकि ये तट पर थे। एक इंपॉर्टेंट साइट की हमने बात करी थी सोरतुगाई, जो कि अफगानिस्तान में, मैप में भी मैंने आपको दिखाया। ये लापिस लाजुली का सोर्स था। लापिस लाजुली क्या होता है, एक पत्थर होता है, काफ़ी खूबसूरत होता है। तो ये जो लापिस लाजुली है ना, ये देखिए इमेज, ठीक है, let me change the colour. तो ये हमें सोरतुगाई से देखने को मिले, कहाँ से, अफगानिस्तान से।
तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। इसके बाद कार्नेलियन है, स्टेटाइट है, इन सब चीज़ों की तो हमने बात करी, मेटल वगैरह अलग अलग क्षेत्रों से लाए जा रहे थे, नॉट इंपॉर्टेंट, ठीक है। वैसे भी ये बहुत ही सिंपल सी बातें हैं, अलग अलग तरीके के मटेरियल्स तो होंगे ही। तो ये खेतरी वाला हमने कवर कर लिया कि खेतरी वाले एरिया में हमने देखा कि गणेश्वर जोधपुरा कल्चर था, यानी एक ऐसा यूनिक साइट था जहाँ पे हमें कॉपर के ऑब्जेक्ट्स बहुत बल्क मात्रा में देखने को मिले। इस पे क्वेश्चन भी पूछा गया है। ये जो येलो हाईलाइटेड रहेगा ना, ये आप समझ जाना स्टेट पीएससी के लिए या तो लेस रेलेवेंट है, बट पूछा गया है इन पे कुछ ना कुछ। कॉपर की जब हम बात करते हैं तो ये ओमान से लाया जाता होगा, बट ये प्रोबेबली वर्ड लिखा गया है तो आप समझ लो यूपीएससी में तो ये पूछे जाने से रहा, बट स्टेट पीएससी वाले पूछ लेते हैं, ठीक है। तो ओमान से जो है कॉपर वगैरह लाए जाते थे, मतलब आप कह सकते हैं कि जो ट्रेडिंग है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में बहुत सारे देशों से होती ही थी। अच्छा देखिए, जो Harappan Civilisation में जो स्क्रिप्ट है ये तो पढ़े नहीं गए हैं, बट मेसोपोटामियन की मैंने बात करी कि उस टाइम पे मेसोपोटामियन की जो सभ्यता थी Harappan Civilisation के समकालीन, उस देश से ट्रेडिंग काफ़ी ज़्यादा होती थी मिस्र से, तो मिस्र को ही मेसोपोटामिया कह रहे हैं हम। यहाँ पे हम देखते हैं कि जो मेसोपोटामियन के टेक्स्ट हैं वो बताते हैं कि एक क्षेत्र है, नाम है दिलमुन। दिलमुन अभी अगर हम इसे कंपेयर करें तो बहरीन से हम कह सकते हैं कि बहरीन को दिलमुन कहा जाता होगा। मगन था और मेलुहा था, तो मेलुहा बेसिकली ये हो सकता है हड़प्पन रीजन को कहते होंगे। तो ये जो मेलुहा है ना, ये कौन कह रहे हैं? मेसोपोटामिया के लोग। किन्हें? Harappan Civilisation के लोगों को। क्या Harappan Civilisation वाले खुद को मेलुहा कह रहे हैं? नहीं। और क्या कह रहे हैं ये तो हम बता भी नहीं सकते, क्योंकि जो स्क्रिप्ट है यही डिसाइफर्ड नहीं है, ठीक है। मतलब ये बात इन्होंने अलग से ही मेंशन करी है, Mesopotamian text refer to Meluhha as land of seafarers. ये क्वेश्चन थोड़ा देखिएगा, हरियाणा पीएससी में रिसेंटली पूछा गया 2023 में। दो लिस्ट थे बेसिकली, पहला में है दिमून, मकान, मेलुहा और ऊर, और ये आपको मैच करना था सिंध एरिया, मेसोपोटामियन, बहरीन या मकरान। तो टफ क्वेश्चन है ये और इतना प्रिपेयर करना पॉसिबल भी नहीं है, बट ये आप देखिए A three, B four, B C one और डी टू। तो जो दिमून है ये बहरीन को कहा जा रहा है, अभी ये हमने कवर करा दिमून या दिलमन, एनसीईआरटी में अलग नाम से इन्होंने लिखा है। उसके बाद जब मकान की हमने बात करी तो ये मकरान को मकान कहा जा रहा होगा, ये तो थोड़ा लॉजिक हम लगा ही सकते हैं, नाम भी मैच कर रहे हैं। मेलुहा ये हमने देखा सिंध एरिया यानी इंडस वैली सिविलाइजेशन को मेलुहा कह रहे हैं, कौन? मेसोपोटामियन। ऊर जो है ये मेसोपोटामियन पोर्ट को ही कहा जा रहा है। तो मतलब एनसीईआरटी सुप्रीमेसी तो है ही ना, देखिए ना दिलमुन, ठीक है, उसके बाद मकान यानी मगान, मकान मगान, ये सब सिमिलर से नाम है, ठीक है। तो ये हमें समझ करके चलना पड़ेगा।
ठीक है, यहाँ तक हमने काफ़ी कुछ कवर किया है। I think 40-45 minute का दूसरा पार्ट रहेगा इसका, जिसमें हमने सारे Harappan Civilisation के भी क्वेश्चन को कवर कर लेंगे, फिर रिकैप कर लेंगे। और आप देख सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बाद हमें किस लेवल का कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्या पैटर्न है। हमने रिसेंट वाले भी काफ़ी सारे क्वेश्चन करें, अभी तो बहुत क्वेश्चन बचे हुए हैं Harappan Civilisation के, ऑलमोस्ट हंड्रेड प्लस क्वेश्चन हम करेंगे और सारे रेलेवेंट हैं, ठीक है, और रिपीट भी काफ़ी ज़्यादा करते हैं, तो मतलब क्वेश्चन अगर बनेगा तो आपका गलत तो नहीं होने वाला है। अब अगर आपका कोई डाउट रह जाता है तो लाइव डिस्कशन के लिए आप आमंत्रित हैं और हम लाइव डिस्कस कर लेंगे इस विषय पर। धन्यवाद।